हेलो दोस्तों मैं पूझा सक्सेन फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूँ TGT PGT Mathematics Notes के साथ में यहां आपने देखा है कि भई हम Trignometry के Important Questions का Collection कवर कर चुके हैं अब हम Algebra के Important Questions का Collection कवर कर रहे हैं Algebra खतम होने के बाद हम Modern Algebra या कहीं Abstract Algebra के तरफ मूव करेंगे उसके बाद हम Geometry के तरफ मूव करेंगे तो चलिए आज Algebra की Series में आगे भड़ते हैं यदि If the Difference between Roots यदि मेरे पास एक Equation है X²-PX plus Q is equal to 0 इसके दूर Roots होंगे क्योंकि Quadratic Equation है यदि उन्होंनों के Roots का Difference 1 है तो Equation हमें याद रखने होगी P² plus 4Q² is equal to 2 होता है 1 plus 2Q का Whole Square नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि यदि Equation हो मेरे पास में AX² plus BX plus C is equal to 0 और उनके Roots का Sum जो है इकल हो उनके Roots के Square के Sum के तब हमारे पास Equation होती है 2AC is equal to AB plus के B² नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि यदि हमारे पास में Equation AX² plus BX plus C is equal to 0 और उसका एक Root दूसरे Root का 3 Times है तब हमारे Equation हो जाएगी या कहें तब हमारा Relation हो जाएगा 3B² is equal to 16AC नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि यदि मेरे पास Quadratic Equation है LX² plus NX plus N is equal to 0 और उनकी जो Roots है उनके बीच का Ratio है P Ratio Q तब Relation होता है Under Root में P upon Q plus Q upon P plus के Under Root में N upon L is equal to 0 Under Root में P upon Q plus Under Root में Q upon P plus के Under Root में N upon L is equal to 0 Next हम बात कर लेते हैं कि यदि हमारे पास में Equation है Quadratic Equation है AX² plus BX plus C is equal to 0 और दूसरी Quadratic Equation है A-X² plus B-X plus C-Z is equal to 0 और इन नोनों की बीच में एक Root जो है Common है तब हमारा जो Relation मन जाता है वो हो जाता है CA-AC- is equal to AB-BA-BC-K CB' के लेजे चाहें BD'C के लेजे एक ही बात है अगला है हमारा कि यदि 1 upon A plus 1 upon C is equal to 2 upon B हो और साथ में Equation दी हो Quadratic A B-CX² plus B C-AX plus C A-B is equal to 0 ये given हो ये equation गिवन हो तो इस equations के जो डूट आते हैं वो हमेशा एक्वल होते हैं ठीक है दोस्तों अगली वीडियो में हम बात करेंगे अलजेब्रा की नए questions के बारे में या कहें नए questions के collection के बारे में फिर मिलेंगे आपसे यदि आपको मेरे वीडियो का collection पसंद आ रहा है मेरी वीडियो पसंद आ रहे हैं questions important questions का collection पसंद आ रहा है तो please मेरे चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें ताकि इस तरीके की वीडियो में आपके लिए और भी बना सको okay bye bye दोस्तों